हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी मिर्च के अचार की रेसिपी। जी हाँ, हरी मिर्च का अचार। इसे बनाना इतना आसान है, इसे आप मतलब आज के आज बनाकर तुरंत ही इसे आप खाना शुरू कर सकते हैं। बहुत आसानी से बन जाती है और बहुत ही टेस्टी लगती है, खाने का बिल्कुल भी जायका बदल जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मिर्च का अचार बनाने के लिए मैंने इस तरह से मिर्च लिया है, कोई सा भी आप मिर्च ले लीजिए। तो ये मिर्च जो है ना, इसका स्किन थोड़ा सा मोटा होता है, तो मैंने इसलिए इसको कूट करके बनाया है। तो अचार बनाने के लिए सबसे पहले डंठल के साथ हम मिर्च को धो लेंगे और फिर इसको एक कपड़े से एक एक करके हर मिर्च को पोंछ लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी पानी ना रहे, और थोड़ा सा फैला देंगे ताकि इसका पानी बिल्कुल सूख जाए। और इसके बाद हम इसके डंठल को तोड़ेंगे, क्योंकि अगर आप पहले डंठल तोड़ेंगे और बाद में धोएंगे ना, तो फिर कभी-कभार क्या होता है, डंठल तोड़ते वक्त उसमें पानी चला जाता है, तो अचार में हमें पानी बिल्कुल भी नहीं चाहिए। तो देखिए इस तरह से हमने सारे डंठल को तोड़ लिया है। अब हम इसको कूटेंगे। तो कूटने के लिए आप चाहे तो किसी भी तरीके का इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे आप चॉपर में अच्छे से चॉप कर ले या फिर आप खलबट्टे पे कूट लें। तो मैं क्या कर रही हूँ ना, मिक्सी के जार में इस तरह से मिर्च को तोड़ करके डाल रही हूँ, क्योंकि मिर्च जो है वो लंबी वाली है, काफ़ी लंबी है, तो इसलिए मैं एक मिर्च को इस तरह से दो पीसेस में तोड़ ले रही हूँ। और इसको हम हल्का सा बस एक बार घुमाएंगे ताकि ये दरदरा सा हो जाए, बहुत ज़्यादा मतलब बारीक नहीं करना है। तो देखिए फर्स्ट टाइम मैंने इसे जब घुमाया तो मैं बहुत मतलब कम ही मैंने घुमाया, मुझे डर था कि कहीं ये ज़्यादा पीस ना जाए। तो इसमें ना काफ़ी लंबे लंबे इस तरह से पीसेस रह गए हैं, तो इतने लंबे लंबे पीसेस हमें नहीं चाहिए। तो जो भी बड़े बड़े पीसेस हैं ना, उसको हम हटा लेंगे, इसको दोबारा से हम मतलब घुमा लेंगे और जो छोटे छोटे पीसेस हैं उसको हम रख लेंगे। तो देखिए ये बड़े पीसेस को हमने हटा लिया है और इसमें हम और मिर्ची डाल देंगे और इसको फिर से घुमा लेंगे। ध्यान से घुमाइएगा, बारीक बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कि कितना मतलब हमें दरदरा रखना है। तो चलिए इसको पीस लेंगे और ये देखिए ये जो है ना इस तरह का हमें रहना चाहिए, हल्का सा देखिए दरदरा मोटा रहना चाहिए, तभी हमारी जो अचार है वो अच्छी बनती है। तो देखिए इसी तरह से मैंने सारी मिर्च को थोड़ा-थोड़ा करके जार में डाल करके मतलब इसे मैंने पीस लिया है। और एक बात का ध्यान रखिए, इस तरह से मतलब मिर्च का अचार बनाते वक्त अगर आप हाथों का इस्तेमाल करते हैं, हाथ लगाते हैं मिर्च में, तो हाथ को अच्छी तरह से धो लीजिएगा, क्योंकि मिर्च है अगर थोड़ा सा भी इधर-उधर लग गई आँख वगैरह में ना, तो काफ़ी प्रॉब्लम होती है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब हम इसमें नमक डालेंगे। तो अचार है तो नमक थोड़ा सा हमें ज़्यादा ही डालना है, तो मैं यहाँ पे तीन चम्मच भर के नमक डाल रही हूँ। उसके बाद थोड़ा सा टेस्ट करके देखेंगे, अगर नमक कम हो तो फिर और डाल सकते हैं।
और खटास के लिए हम इसमें डालेंगे विनेगर। तो विनेगर मैं किसी भी मतलब मेजरिंग करके नहीं डाल रही हूँ, अंदाज से ही डाल रही हूँ। तो देखिए इस तरह से मैंने एक छोटे से ग्लास में लेकर के डाला है, मैंने हाफ ग्लास डाला है। तो मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा और चाहिए, तो थोड़ा सा विनेगर मैं और इसमें ऐड कर रही हूँ। और फिर मिर्च और विनेगर को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो देखिए अचार इसमें ना कोई भी चीज़ एकदम से परफेक्ट क्वांटिटी होनी चाहिए ऐसा कुछ नहीं है। थोड़ा सा कम ज़्यादा अगर हो तो आप बाद में भी ऐड कर सकते हैं टेस्ट करने के बाद। अगर आपको लगे कि खटास कम है तो आप थोड़ा सा फिर विनेगर ऐड कर लीजिएगा, मगर इतना जो है वो काफ़ी था। तो इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स करके हम इसे साइड में रख देंगे और इसके लिए हम एक मसाला रेडी करेंगे। ऐसे इस मिर्च को रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, अगर आपके पास मसाला पहले से रेडी है तो आप अभी कभी मसाले डाल सकते हैं, मगर मेरे पास मसाला रेडी नहीं है तो मैं मसाले को रेडी कर लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने मोटे वाली सौंफ ली है, तो सौंफ, धनिया है साबुत, एक चम्मच मेथी दाना है और जीरा है। तो ये मसाले भी मैंने अंदाज से ही लिए हैं, मसाले कम ज़्यादा हो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो अब मसाले को हम थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे, मतलब इसे बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है, कलर चेंज नहीं करना है, हल्का सा इसे भूनेंगे। जब इसमें से एक अच्छी सी खुशबू आने लगे ना तब हम इसे बंद कर देंगे और फिर इसे हम फैला करके ठंडा कर लेंगे। तो देखिए हमारे जो मसाले हैं ना एकदम भुन गए हैं, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं और इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। ठंडा होने के बाद हम इसे पीस लेंगे। तो देखिए ये ठंडी हो रही है। अब हम मिर्च में ना थोड़ा सा अदरक डालेंगे, मतलब ज़रूरी नहीं है, अगर आप नहीं डालना चाहें तो मत डालिए, अगर आप डालना चाहें तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो मैं बहुत ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ, मैं थोड़ा सा अदरक डाल रही हूँ, बस इस तरह का एक एक इंच का टुकड़ा, मतलब छील करके उसे अच्छे से हमें धो लेना है और फिर उसको पोंछ लेना है ताकि उसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहे, और उसको हम ग्रेट करके डाल देंगे। अदरक का भी कोई मेजरमेंट नहीं है, आप चाहें तो अदरक और भी डाल सकते हैं, आपके ऊपर है। तो मैंने बहुत ज़्यादा नहीं डाला है, थोड़ा सा ही डाला है। और इस तरह से डाल के अदरक को भी हम मिला लेंगे। तो चलिए अदरक तो मिक्स हो गई। अब हम मसाले को देखते हैं। मसाला जो है वो ठंडा हो गया होगा ना, तो उसको हम पीस लेंगे। तो ठंडा हो गया बिल्कुल मसाला, इसको हम मिक्सी के जार में डाल देते हैं और इसके साथ हम डालेंगे सरसों का दाना। मतलब मैं यहाँ पे काला वाला सरसों डाल रही हूँ, आपको अगर पीला वाला सरसों डालना है तो वो भी डाल सकते हैं, छोटा वाला जो राई है वो भी आप डाल सकते हैं। तो इसको डाल के हम सबको एक साथ घुमा लेंगे और इसको हमें एकदम बारीक नहीं दरदरा पीसना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे एक गड़बड़ हो गई मुझसे, मतलब वीडियो थोड़ी सी पॉज हो गई थी। मसाले को पीसने के बाद मैंने ऑलरेडी इसमें डाल दिया है। अब हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। तो दो चम्मच मैंने भर के हल्दी पाउडर डाला है, साथ में कलौंजी और अजवाइन को थोड़ा सा हाथों से इस तरह से घिस करके हम डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे।
बस मिक्स करने के बाद हमारी जो Achar है ये लगभग रेडी है। सिर्फ इसमें हमें अब तेल डालना है। तो तेल को हम ऐसे ही डायरेक्टली नहीं डालेंगे, तेल को पहले हम गरम कर लेंगे एक बर्तन में और फिर उसको हम बिल्कुल ठंडा कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक कप तेल लिया है, इसको गरम कर लिया था, अब ये बिल्कुल ठंडी हो गई है। अब इस तेल को हम इस मिर्च के Achar में डाल देंगे और डाल करके इसे हम मिला लेंगे। तो हर चीज़ का मैंने यहाँ पे इस्तेमाल अंदाज से ही किया है। आप इस तरह से बनाइए, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि हर चीज़ में यहाँ पे किसी भी चीज़ का कोई परफेक्ट मेजरमेंट की ज़रूरत नहीं होती है। सिर्फ नमक खटास जो है ना वो थोड़ी सी सही होनी चाहिए और रही बात मसाले की, थोड़ी ज़्यादा भी पड़ जाती है तो कोई बात नहीं है। तो ये जो हमारा मिर्च का Achar है ना ये बिल्कुल तैयार हो गया है। आप चाहें तो अभी कभी इसे खा सकते हैं, ये बहुत ही अच्छी लगती है। और एक दो दिन बाद ये जो मिर्च है ना इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा, तो ये Achar और भी ज़्यादा टेस्टी लगने लगेगी। और इसे आप अगर धूप दिखाना चाहें तो आप इसी तरह से बर्तन में फैलाकर ऊपर से एक हल्का सा सूती का कपड़ा डाल दीजिएगा और फिर इसे आप धूप में दिखा सकते हैं, या फिर आप इसे किसी बॉटल वगैरह में भरने के बाद भी धूप में रख सकते हैं। और अगर आपके यहाँ धूप नहीं आती तो कोई टेंशन नहीं है, आप इसे डायरेक्टली बॉटल में भर के आप अपने किचन में रख दीजिए और फिर इसे खाते रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए मैं इसे बॉटल में भर रही हूँ और मैं इसे एक प्लास्टिक के जार में ही भर रही हूँ। आमतौर पे ना Achar वाला जो बॉटल है, मतलब ये Achar की ही बॉटल है, तो प्लास्टिक के जार में आती है, तो इसमें भी Achar ख़राब नहीं होती है। ऐसा नहीं कि हमें सिर्फ कांच के बर्तन में ही रखना है Achar को, आप इस तरह के बॉटल में भी रख सकते हैं। और आप जितनी क्वांटिटी में चाहें, अगर आपको मतलब इतनी क्वांटिटी में नहीं बनानी है तो आप थोड़ा सा भी बना सकते हैं, बना करके इंस्टेंट खाइए, एक हफ्ता दस दिन एक महीने, फिर ख़त्म हो जाए फिर से बनाइए। क्योंकि मिर्च जो है ना वो सालों मिलती है, आप इसे किसी भी सीज़न में कभी भी बना सकते हैं। और मेहनत तो बिल्कुल भी नहीं है, एक सब्जी बनाना और एक मिर्च का Achar बनाना लगभग एक ही जैसा है, मतलब उतना ही मेहनत पड़ता है जैसा हम रोज़ सब्जी वगैरह बनाते हैं। तो I hope आपको ये मिर्च के Achar की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि आपके एक सब्सक्राइब से और आपके एक लाइक से ना मुझे बहुत सपोर्ट मिलती है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे और वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।